हेलो हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप लोग? आई होप आप सब लोग अच्छे होंगे। तो आज की वीडियो स्टार्ट हो चुकी है। तो यह मॉर्निंग का टाइम है, सुबह छः बजे का टाइम है। मैं अंदर से बाहर आ गई हूँ। मम्मी अंदर सो रही हैं तो इस वजह से मैं बाहर आ गई हूँ और अपने गर्म कपड़े वगैरह पहने हैं और मैंने बालों को मैंने बन बना लिया है। अब मैं इधर गर्म पानी कर रही हूँ। फ्रेश होने के बाद मैं गर्म पानी कर लिया है, उससे मैं ब्रश वगैरह करूँगी क्योंकि टंकी का पानी होता है वो बहुत ठंडा पानी होता है, तो उससे ब्रश वगैरह करने में दिक्कत होती है। तो मैं गर्म पानी हल्का सा गुनगुना करके ले जाऊँगी और इससे आराम से पेस्ट वगैरह कर लूँगी। तो इधर मैं टूथपेस्ट करती जाऊँगी। टूथपेस्ट के साथ साथ मैं सुबह यहीं पे हल्का सा मैं टहल लूँगी क्योंकि हल्का सा टहलना भी ठीक रहता है शरीर के लिए। तो मैं कहीं बाहर तो नहीं जाती हूँ, छत वगैरह पे नहीं जाती हूँ, मैं घर में ही अंदर ही टूथब्रश करते ही करते मैं हल्का सा मैं टहल लूँगी। तो फ्रेंड्स, मैं इसी तरीके से अपने टाइम को मैनेज करते हुए चलती हूँ क्योंकि हमारे पास इतना ही टाइम होता है, इसी टाइम को हमें मैनेज करते हुए चलना होता है। तो फ्रेंड्स, आज संडे का दिन है, इस वजह से आज मैं लेट उठी हूँ। वैसे मैं थोड़ा सा चार साढ़े छः बजे तक मैं उठ जाती हूँ मोस्टली, लेकिन आज संडे का दिन था तो इस वजह से मैं थोड़ा सा लेट हुई हूँ। आज मुझे साढ़े छः के समथिंग हो गया है टाइम उठते उठते। बाहर काफ़ी उजाला भी हो चुका है, आप लोग देख सकते हैं। और टूथब्रश वगैरह कर रही हूँ, तब तक तो मेरे को सात बजे गए हैं। इधर मैं मुँह भी वॉश कर ली हूँ। अब फेस वॉश करने के बाद मैं आराम से अब स्टडी करने बैठ जाऊँगी इधर स्टडी टेबल पे। अभी मम्मी सो रही हैं क्योंकि आज संडे का दिन है तो आज वो लेट उठेंगी थोड़ा सा, तब तक मैं आराम से आठ साढ़े आठ बजे तक मैं आराम से पढ़ लूँगी। फिर उसके बाद जो घर के काम होते हैं वो करूँगी। तो फ्रेंड्स, ज़रूरी नहीं है कि हमारे पास काफ़ी सारे साधन हों हम तभी स्टडी करें, जी नहीं। हमारे पास जितने कम साधन हों हम उसी में बहुत अच्छे से स्टडी कर सकते हैं। मेरे पास अलग से कोई स्टडी टेबल नहीं है, कोई टाइमर नहीं है कि मैं टाइमर को ले लगा करके तभी बैठूँ तभी मैं पढ़ूँगी कि आज मुझे इतने घंटे पढ़ना है, इतना घंटा पढ़ना है, जी नहीं। मेरे पास एक फ़ोन है, मैं उसी से अपनी क्लास लेती हूँ और जो घड़ी होता है उसी को मैं लेकर के बैठती हूँ कि हाँ मुझे इतने इतने बज रहे हैं और इतने बजे तक मुझे पढ़ना है, इतने घंटा मुझे देना है, तो मैं बीच में नहीं उठती हूँ। तो ज़रूरी नहीं है कि हमारे पास स्टडी टेबल अलग से हो या फिर हमारे पास टाइमर हो, हमारे पास चार फ़ोन हो तभी हम कुछ कर सकते हैं, जी नहीं। आप लोग देख सकते हैं मेरे पास कोई अलग से स्टडी टेबल नहीं है। मैंने कंप्यूटर टेबल है उस पर बैठ कर के पढ़ रही हूँ। मेरे पास कोई फ़ोन का स्टैंड भी नहीं है तो उसे जो हमारे पास पेन होल्डर होता है उसी से मैंने फ़ोन को थोड़ा सा सहारा दे करके उससे ही मैं फ़ोन को आराम से रख करके और अपनी क्लास ले रही हूँ।
अगर फ्रेंड्स आप लोग मेरा टाइम टेबल देखने के लिए इच्छुक हो तो आप लोग बताना, तो मैं आप लोगों के लिए नेक्स्ट वीडियो में अपनी टाइम टेबल लेकर के आऊँगी कि मैं किस तरीके से अपना टाइम को मैनेज करती हूँ, क्योंकि इसी टाइम में हमें स्टडी भी करनी होती है, इसी टाइम में हमें घर के काम भी करने होते हैं। तो सारे कामों को मैं मैनेज करते हुए किस तरीके से चलती हूँ, अगर आप लोग उस चीज़ के लिए इंटरेस्टेड हैं तो मुझे कमेंट करके बताना, तो मैं अपना टाइम टेबल आप लोगों के साथ शेयर करूँगी। तो फ्रेंड्स मम्मी जाग चुकी थी, अब मम्मी मेरे को इधर चाय और नाश्ता दे दी है, तो अब मैं हल्का सा यहीं पे चाय कर पी लूँगी, क्योंकि मॉर्निंग का टाइम है, हम लोग फ्रेश वगैरह हो आते हैं और ब्रश वगैरह कर लेते हैं तो हल्की सी भूख भी लगने लगती है। तो ब्रेकफास्ट में आज कुछ ज़्यादा नहीं है क्योंकि आज संडे है, तो इस वजह से ब्रेकफास्ट में कुछ ज़्यादा नहीं बनाया है, ओनली टोस्ट है और चाय है। इसी से मैं ब्रेकफास्ट कर लूँगी, इसके बाद हमारा डायरेक्ट लंच हो जाएगा। क्योंकि फ्रेंड्स हल्का सा खाना भी ज़रूरी होता है जब भूख लगती है तब, क्योंकि अगर हम खाएंगे नहीं तो हमें भूख लगेगी तो हमारा जो ध्यान है वो पूरा का पूरा हमारे उधर ही जाएगा दिमाग, और पढ़ाई में उतने अच्छे से हमारा माइंड नहीं लगेगा। तो इस वजह से हमें अपने पढ़ाई के साथ साथ हमें अपने खाने पर भी पूरा ध्यान देना चाहिए। जितना हमें पढ़ाई का आवश्यकता है उतना ही हमें खाने की भी आवश्यकता है। तो अपना जो डाइट है, अपनी मील है, उसे हमें पूरा लेना चाहिए। तो फ्रेंड्स सर्दियों का टाइम है, मैं कभी रज़ाई में बैठ कर के स्टडी नहीं करती हूँ, क्योंकि रज़ाई में बैठ कर के स्टडी करने से क्या होता है कि बहुत ज़्यादा नींद आती है और आलस आता है। तो इससे अच्छा है कि आप अपना ये समझो कि हम ट्यूशन गए हैं, क्योंकि जब हम ट्यूशन या कोचिंग क्लासेस वगैरह जाते हैं तब भी तो हम चेयर पे ही बैठ कर के पढ़ते हैं ना, वहाँ तो कोई रज़ाई नहीं होती है। ये तो हम फिर भी बंद रूम में अपने आराम से कर सकते हैं। तो आप अपने आराम से फेस वगैरह वॉश करके आराम से एकदम फ्री हो करके और पूरे कपड़े कस करके एकदम गर्म कपड़े पहन करके कैप वैप और शूज़ सॉक्स पहन करके आराम से बैठ सकते हैं आप लोग, और एकदम जैसे क्लासेस होती हैं उसी तरीके से बैठ सकते हैं। फिर आपको सर्दी फ़ील नहीं होगी। जब तक आप घर जैसा फ़ील करेंगे कि हम घर में हैं तब तक, तभी तक आपको सर्दी फ़ील होगी। और रज़ाई में बैठ के फ्रेंड्स नींद ज़्यादा आती है, पढ़ाई कम होती है। तो फ्रेंड्स अभी आज मैं सुबह एक क्लास ले लूँगी। एक क्लास लेने के बाद जब तक आठ साढ़े आठ का टाइम हो जाएगा तब तक मैं फिर आराम से अपने जो घर के डेली रूटीन के काम होते हैं उन कामों को निपटा लूँगी। फिर उसके बाद मैं तो फ्रेंड्स अपने डेली रूटीन काम ख़त्म करके मैं दस बजे तक नहा धो करके मैं फ्री हो जाऊँगी। फिर उसके बाद से मैं फिर दोबारा से पढ़ने बैठ जाऊँगी, क्योंकि हमारे जो घर के डेली रूटीन वाले काम होते हैं वो दो से ढाई घंटे में आराम से कंप्लीट हो जाते हैं। थोड़ा सा हमें अपने काम को स्पीड देनी होती है और आराम से हमारे काम हो जाते हैं। अगर हम अच्छे से करें तो दो से ढाई घंटे हमें लगते हैं अपने काम ख़त्म करने में। उन कामों को ख़त्म करके फिर आप अपना स्टडी पे ध्यान दे सकते हैं।
तो फ्रेंड्स, अब मैं अपना क्लास मेरी ख़त्म हो गई है तो अब मैं उठ रही हूँ और क्योंकि इस टाइम पर मेरे साढ़े आठ बज रहे हैं, साढ़े आठ बजे मैं अपना स्टडी को छोड़ रही हूँ अभी। और जो मैंने चाय पी थी और तो मैं इन बर्तनों को ले जाऊँगी, सिंक में रख दूँगी। साथ ही के साथ में मैं अपने स्टडी टेबल को साफ़ कर दिया है, हल्का सा मैंने झाड़ दिया है। और इधर दीवान बेड है उसे भी मैं झाड़ दूँगी, बेड शीट को सही कर दूँगी और अपने डेली रूटीन वाले काम कर लूँगी। इधर एक साइड मम्मी खाना बना रही हैं किचन में। तो फूली फूली रोटियां बननी है फ्रेंड्स, आप लोग भी आ जाइए फूली फूली रोटियों को एंजॉय करने के लिए। तो फ्रेंड्स, इधर एक साइड मम्मी खाना बना रही हैं, मैं तब तक झाड़ू लेकर के झाड़ू पोंछा कर लूँगी और डेली रूटीन वाले अपने काम ख़त्म कर लूँगी। तो चलो फ्रेंड्स, ये है मेरा मॉर्निंग का रूटीन है। अगर आप लोग मेरा टाइम टेबल देखने में इंटरेस्टेड हैं तो बताना कमेंट करके। इस ब्लॉग का मैं यहीं एंड कर रही हूँ। वीडियो अच्छी लगे तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करें, शेयर करें एंड चैनल को सब्सक्राइब करें। तब तक के लिए थैंक यू।